कुछ एक जूट हमारे दिमागों में बैठा दिये जाते हैं जैसे आप सब ने ये कथा पढ़ी होगी कि एकलवे का उठा कटवा लिया दोड़ा चारे ने पढ़ाएना आप सब ने पर ये बताईए कितनों ने महाभारत में स्वेहम पढ़ा है मेरे विचार से हम में से किसी ने भी कभी महाभारत में वह परसंग पढ़ा ही नहीं होगा एक लवे वाला और अगर हम यह भी भी नमरता से पूछें कि महाभारत के कौँ से चैप्टर में है तो भी शायद हम मेंसे किसी को ध्यान नहीं होगा कि महाभारत के वन पर्व में एक लवे का उलेख है मगर देखिए मार्क्स और मैकाले का प्रभाव कि हमारे दिमागों में ऐसा भरा हुआ है कि हम गलानी से आबद हैं बगेर पढ़े होगा अब मैं आपसे कहूंगा जाईएगा जाकर पढ़िएगा अब अब इलेबुल हो तो इंटरनेट पे जाकर सर्च कर लीजेगा नहो तो राम जो महाभारत सीरियल आया था उसका एपिसोड जाके यूट्यूब पे देख लीजेगा किस्सा ये था कि जब आपको चाहें आपने एक खथा सुनी होगी कि कुट्य का मुह बाणों से भर गया था जो एकलव ने तीर चलाए थे और जब वह तीर अरजुन निकालते हैं तो उस कुट्य के मुह में एक खरोश तक उस बाण से नहीं आई होती है तो वह चौक जाते हैं क्योंकि ये सामाने तीर नहीं है उन्होंने काई तो दिव्यास्त रहें कि मुह में पूरा तीर तीर से भर गया मुह और इसके बाद भी एक खरोश नहीं आई आई आप कहेंगे दिव्यास्त का मतलब क्या दिव्यास्त का मतलब यह है यह से रशिया यूक्रेन की लड़ाई चल रही है न इसे पहले मिडिलीस की लड़ाई देती थी तो जो मिजाइल जाती है वो लेजर गाइड़ जाती है जिस बील्डिंग पे गिरना ऊसी बील्डिंग पे गिरती है अगल बगल पे नहीं गिरती क्योंकि the direction is precise to the meters पर अगर मुँ के अंदर जाए और खाल पर खरोच ना आए इसका मतलब it is so much strongly guided that it is precision to the micrometers तो जब ये वो देखते हैं ये दिवियासर चलाना तो उन्होंने का ये दिवियासर राजा चला सकता है कैसे सीखा इसने तो जब दोणाचार उससे पूछते हैं कि तुमने ये किस से सीखा तो कहता आप से सीखा गुरू जी कहते हैं मैं तो तुम्हे जानता नहीं बालक तुम अपना परिचे दो अब यहीं पर बिन दो एक लव क्या कहता है मैं मगद नरेश जरासंद के प्रधान सेना पती हिरन ने धनू का पुत्र एक लव है अरे वो मगद के चीफ आप दाम फोर्सेस का बेटा था यदि आप ये कह रहे हैं कि वनवासी था तो ये भी पूरा वाक्य तो पूरा करो कि वो सेना ध्यक्स था मगर नेखिये कितनी चालाकी से छुपा लिया आधे तत्थ को और उसके बाद हमारे दिबाकों में भर दिया कि ये बहुत गलत किया गया तो दाहिये हमारे हिंदु धर्म के दो महा कावे रामायन और महा भारत दोनों का रचैता कौन? रामायन के रचैता महर्शी वालमी की जो संस्कृत के आधि कभी माने जाते हैं आध जो वालमी की समुदाए है वो किस में आता है? चिडूल कास्ट में महा भारत के रचैता और वेदान्त और मीमान्सा के रचैता महर्शी वेदव्यास जिनकी मा मचुवारिन थी वह समुदाय किस में आता है कुछ राज्यों में दिल्ली में, शिडूल कास्ट में यूपी में, अतिपिछडे में तो मेरे भाई संत रहधास नामदेव कबीर, दादू ये सब पूचे संत हुए फिर भी हमारे दिमागों में ये भरा जाता है और कौन भरता है? वो वो लोग भरते हैं जो अपने यहाँ समाज के गरीब वर्गों की खरीद फरोख्ट करते थे और आपको ये भी बात बता दूँ जब हम कभी अपने हाँ कहते हैं फॉरें ट्रेविलर्स ने दिखाओ क्या लिखा है तो मैं ये बात आपसे कहता हूँ इसको भी जाके चेक कर लीजेगा किसी फॉरें ट्रेविलर का सबसे अथेंटिक जो रिफरेंस माना जाता है वो चंद्रुप्त मौरिक के समय में मेगस्थनी जाया था ग्रीस से जिसने अपनी किताब लिखी है इंडिका आज से 2300 साल पहले वो इंडिका किताब आज उपलब्द नहीं है मगर उसके धरन तमाम जगहों पे हैं तो प्रूबे ने किताब थी उसने भारती समाज में विवस्था का वरणन करते हुए लिखा है कि यहाँ पर साथ जातियां है मगर महत्कुन बात यह है यहाँ इतनी समरस्ता इतना सामंजस है कि यूनान के समाज के समान यहाँ कोई समाज का ऐसा वरग नहीं है जिसके साथ शोशन या भेदभाव किया जाता हूँ यह एक विदेशी लिख रहा है और मैं एक वर बात आपसे बताना चाहता हूँ बहुतों को नहीं पता होगा गाउं में पंचायत होती न यह पंचायत में पांच की संख्या कहां से आती यह चार यह छे क्यों नहीं पांच की संख्या जानते कहां से आती है चार वर्ण माने गए थे तो किसी भी गाउं में निरणे लेना होगा तो चारो वर्णों का एक एक प्रतनीदी होगा और पांचमा जानते कौन होगा गाउं के बाहरी छेत्रों में रहने वाले वो वनवासी जो पृत्यक्ष रूप से गाउं का हिस्सा नहीं है पर हमारे निरणे का प्रभाव उनके जीवन पर भी पड़ेगा तो पांचमा प्रतनीदी उनका होगा वहां से यह पंचायत का भाव आता है और फिर मैं आपसे कहना चाहता हूँ हमारे दिमाग में एक और चीज भर दी गई कि जाती विवस्ता हमने बनाई आपको पता है कास्ट शब्द कहां से आया यह कास्ट अंग्रेजी का शब्द नहीं है यह पूर्तगीज भाषा का शब्द है और 1931 में जो अंतिम जनकरणा जाती के आदार पे उसमें 4114 जाती हैं हिंदू समाज में जिसमें अब 6000 बताई जाती हैं मैं चैलेंज करके पूछता हूँ कोई दिखाओ तो किसी धर्मकरण तमें 6000 जाती हैं लिखी हो और जहां लिखी हूँ उसमें इस से उंचे ये इनके नीचे ये ये उंचा ये नीचा कौन से धर्मकरण तमें लिखा है ये माली उचे की तेली उचे सुनार उंचे की लोहार उंचे कहां लिखा है जानते कहां लिखा है एक ब्रिटिश सेंसस कमिशनर हरबर्ट रिसले द्वारा किये गए सेंसस में हिंदू समाज को जातियों में विबाजित करके उपर से नीचे तक लिखा गया और फिर वो हमारे उपर अध्या रोपित कर दिया गया है हमारे दिमागों में कैसी कैसी बाते भरी जाती है एक थोड़ा लिबर्टी लेते हुए यह भी कहना चाहूंगा महिलाओं को पढ़ने का अधिकार नहीं दिया जाता था अब यह बताईए हमारे अहां दिल्ली में लोगों को ध्यान नहीं होता है आप लोगोंने मैतरी कॉलेज और गारगी कॉलेज है ना यह मैतरी और गारगी कौन थी यह वैदिक काल की 20-22 विदुश्वी स्त्रियों में से एक है गारगी ने रिश्याग्यवल के साथ शास्त्रार्थ किया फिर मैं चैलेंज करके कहता हूँ दुनिया में कोई दूसरा धरम संस्कृती बताईए जहां धर्म पे टिपड़ी करने का अधिकार किसी महिला को हो और किसी धर्म के ग्याता के साथ शास्त्रार्थ करने का धिकार फिर हमको समझाये जाता है कि हमारे याँ बराबरी नहीं थी अरे आप सब को याद हो सबसे प्रख्यास शास्त्रार्थ कौन सा है आचारे मंडन मिश्र और आदी शंकराचारे के बीच में दोनों के बीच में जो शास्रार्त हुआ उसका जज कौन था आचारे मंदन मिश्र की पतनी उभय भारती फिर मैं चैलेंज करके पूछता हूँ पहले दुनिया कोई धर्म बताई है जहां टिपणी करने का अधिकार इस्त्रियों को हो और जज बनने का अधिकार हो डिस्किश ने लिया जाता था बराबरी का तो आलम यह था बराबरी नहीं थी यह सच है हमारे यहां बराबरी नहीं थी हमारे यहां मात्र शक्ति को पहले रखा जाता था इसलिए हम क्या बोलते हैं सीता राम सीता पहले राम बाद में लक्ष्मी नारायन लक्ष्मी पहले नारायन बा बाद में राधे कृष्ण राधा पहले कृष्ण बाद में माता पिता माता पहले पिता बाद में और इसलिए हमारे जितने भी पृतीक हैं भारत भी माता है धर्ती भी माता है प्रकति भी माता है गीता भी माता है गंगा भी माता है गाय भी माता है गायत्री भी माता है और य गुप्त वंश्च के समय में चौथी शताब्दी में प्रभावती गुप्त ने शासन किया है उसके बाद अहिलिया भाई होलकर रानी दुर्गावती रानी जासी वो सब तो आपने बहुत सुना होगा अब वो लोग आके हमको समझाते हैं कि बराबरी नहीं